Good morning, welcome to today's class. आज हम उसी coordinate geometry जो टेंथ क्लास का सेवन चैप्टर है उसको कंटिन्यू करेंगे। पिछले लेक्चर्स में हमने डिस्टेंस फॉर्मूला किया था और उससे रिलेटेड कुछ प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस और कुछ प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस मैं लेकर आई हूँ। ये 7.1 एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चंस हैं। क्या है क्वेश्चन? पहला क्वेश्चन है find the point on x axis which is equidistant from A and B. कहता है एक्स एक्सिस पे कोई भी पॉइंट पता करना है जो ए और बी से बराबर दूरी पे है। मान लीजिए ये है मेरे पास ए और बी, मान लीजिए ये कोई भी पॉइंट है पी है जो एक्स एक्सिस पे है। सबसे पहले एक्स एक्सिस है ये, तो एक्स एक्सिस पे किस तरह के पॉइंट्स होते हैं जिनमें सिर्फ एक्स वैल्यूज होती हैं, इसका मतलब उनका वाई वाला कोऑर्डिनेट क्या होता है, जीरो। अब एक्स की कोई भी वैल्यू हो सकती है तो हम क्या लेंगे, एक्स जीरो। अब कहता है equidistant का मतलब है कि P जो है वो A से भी उतनी दूरी में है जितना B से, मतलब ये दूरी AP और PB दोनों आपस में बराबर है। मान लीजिए AP 5 सेंटीमीटर की दूरी है तो PB में भी कितने की दूरी होगी, 5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, PA का डिस्टेंस और PB का डिस्टेंस दोनों को बराबर रख के तो हम ये x की वैल्यू पता कर लेंगे तो वो पॉइंट आ जाएगा। ठीक है, तो कैसे लिखेंगे सोल्यूशन, लेट पॉइंट P क्या है, x zero on x axis, यही होता है एक्स एक्सिस पे पॉइंट। ठीक है, अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है, डिस्टेंस जो है वो पी ए ए पी बराबर बी पी, मतलब ए से जो पी का है डिस्टेंस वो बी से पी का सेम ही है। तो अब इसका डिस्टेंस कैसे पता करेंगे, ए और पी, ए ये रहा और पी ये रहा, तो हमारे पास ए है टू कोमा माइनस फाइव है, है ना, बी है माइनस टू कोमा नाइन है। तो चलिए पहले ए पी मतलब पी पिछले वाले के पहले लिखने कोऑर्डिनेट्स, अगले वाले के बाद में, तो x माइनस टू हो गया, x माइनस टू की स्क्वायर प्लस अब जीरो माइनस ये क्या है माइनस फाइव, ठीक है, और इसकी ब्रैकेट की स्क्वायर अंडर रूट, यही हो गया। अब इस तरफ बी पी है, मतलब पी के कोऑर्डिनेट्स पहले लिखेंगे बी के बाद में, x माइनस ये क्या है minus two bracket square plus फिर क्या है जीरो माइनस नाइन ब्रैकेट का स्क्वायर और अंडर रूट, यही है। अब इसको तो x की माइनस टू का स्क्वायर तो वैसे का वैसे ही, तो ये करें माइनस माइनस प्लस, तो जीरो प्लस फाइव की पावर स्क्वायर, ठीक है, अंडर रूट। अब यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो गया तो x प्लस टू का स्क्वायर प्लस जीरो माइनस नाइन, दोनों के अलग अलग निशान है तो क्या करूंगी माइनस, तो माइनस नाइन का स्क्वायर ये आ गया।
अब सबसे बड़ी बात, ये अंडर रूट और ये under root, taking squares both sides, ठीक है। तो जब स्क्वायर लेंगे हम दोनों तरफ तो स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। और दूसरी बात, चलिए पहले एक स्टेप पे एक ही काम करते हैं। अब स्क्वायर रूट कैंसिल करेंगे तो क्या बनेगा, जीरो, ये तो zero plus five five square बन गया। अब ये अंडर रूट है और इसकी स्क्वायर है तो ये और ये कैंसिल हो गए। इसी तरह x प्लस टू का स्क्वायर, नाइन का square eighty one, minus minus plus, तो ये क्या हो गया स्क्वायर, ये और ये क्या हो गया कैंसिल। अब क्या बचा मेरे पास, x माइनस टू का स्क्वायर प्लस फाइव का square twenty five is equals to x plus two का स्क्वायर प्लस एटी वन, यही बचा मेरे पास। तो अब हमने सॉल्व करना है। अब x वाले स्क्वायर को कैसे सॉल्व करना है, अगर आपको याद हो तो हमने एक आइडेंटिटी की थी। क्या थी आइडेंटिटी, a माइनस बी का square is equals to a square plus b square minus two a b, ये किया था। इसी तरह प्लस वाली भी की थी, a square plus b square plus two a b, मतलब तीनों के निशान प्लस के थे। अगर माइनस वाली हो तो सिर्फ टू ए बी का निशान माइनस का होता है। अब यहाँ पे पहले वाले पे माइनस वाले लगेगी ये वाली, तो ए कितना है एक्स, बी कितना है टू, तो ए स्क्वायर मतलब x square plus b square, b square क्या है टू की power square minus two into a into b into x into two, ये आ गया प्लस ट्वेंटी फाइव। ऐसे कैसे, अब इस पे कौन सा लगेगा फॉर्मूला, नीचे वाला, यहाँ पे ए क्या एक्स बी क्या है टू, तो वैसे ही एक्स स्क्वायर प्लस टू का square plus two into x into two plus eighty one, ये आ गया। तो ये क्या हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस टू का square four minus two two का four into x plus twenty five. इस तरफ इधर क्या आ गया, एक्स स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर फोर प्लस टू टू का four x plus eighty one, ये आ गया। अब सारी रकमें एक तरफ ले जाइए, चाहे इसको इस तरफ चाहे इसको इस तरफ। मैं इन सबको इधर लेकर आने लगी हूँ, तो क्या बनेगा, x square plus four minus four x plus twenty five minus x square. जब ये सारी रकमें इधर आएंगी तो इनके निशान बदल जाएंगे। एक्स स्क्वायर को इधर लेके आए, निशान माइनस, फोर का भी माइनस, फोर एक्स का भी माइनस, एटी वन का भी माइनस जीरो। अब ये और ये कैंसिल हो गए, फोर और अलग अलग निशान है तो कैंसिल हो गए। फोर एक्स ये दोनों सेम निशान है, ऐड करेंगे, फोर में फोर ऐड किए एट, एक्स वैसे का वैसे और निशान बड़ी रकम का। अब ट्वेंटी फाइव और एटी वन अलग अलग निशान है तो माइनस एटी वन में से ट्वेंटी फाइव गए तो कितना आया फिफ्टी सिक्स, निशान बड़ी रकम का, तो ये आ गया, ठीक है। अब इन दोनों में से अगर हम देखें तो क्या कैंसिल हो रहा है, एट के टेबल पे दोनों डिवाइड हो रहे हैं, माइनस एट के टेबल पे, तो माइनस एट के टेबल पे इनको डिवाइड कर दिया, माइनस फिफ्टी सिक्स माइनस एट बराबर जीरो। अब ये माइनस माइनस कैंसिल हो गया, एट एट कैंसिल हो गया, एक्स रह गया, ये माइनस माइनस प्लस फिफ्टी सिक्स को एट के टेबल पे कट किया तो कितना आ गया सेवन। तो अब एक्स सेवन दूसरी तरफ किया तो कितना आंसर आ गया माइनस सेवन। इसका मतलब पी के कोऑर्डिनेट्स क्या है, एक्स जीरो था ना हमारे पास, तो इस एक्स की कितनी वैल्यू गई माइनस सेवन जीरो, तो ये आंसर आ गया।
हमने वो पॉइंट पता करना था एक्स एक्सिस पे जिसका ए और बी से डिस्टेंस बराबर हो, वो कौन सा पॉइंट है, माइनस सेवन जीरो। ये पॉइंट है जिसका ए और बी से डिस्टेंस क्या है, बराबर है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कहता find the values of y for which distance between points P and Q is ten units. मतलब कहता एक ये पी पॉइंट और ये क्या है हमारे पास क्यू पॉइंट है। अब इनमें डिस्टेंस कितना है, टेन यूनिट्स का है, ना सेंटीमीटर दिया ना मीटर। जब हमें कोई प्रॉपर यूनिट ना दिया हो तो हम सिंपल यूनिट्स भी कह सकते हैं। तो P के कोऑर्डिनेट उसने दिए हैं हमें टू माइनस थ्री और Q के कोऑर्डिनेट दिए हैं टेन, वाई कोऑर्डिनेट क्या है वाई। अब कहता है y की वैल्यू पता करनी है, तो अगर P और Q में डिस्टेंस टेन यूनिट्स है तो ये तो सिंपल ही है, PQ का डिस्टेंस टेन है यूनिट्स है। अब PQ का डिस्टेंस पता करें, टेन माइनस टू की ब्रैकेट का square plus y minus minus three bracket का square under root is equals to ten. दस और दो, दस में से दो गए आठ, आठ का स्क्वायर प्लस अब ये minus minus plus y plus three का square under root is equals to ten. अब ये स्क्वायर रूट है तो टेकिंग स्क्वायर, जब स्क्वायर रूट को कैंसिल करना हो तो हम स्क्वायर लेंगे, उसका ऑपोजिट लेंगे, taking square on both sides, ठीक है। ये क्या हो गया, ए अंडर रूट को हमने एट की स्क्वायर कितना हो गया, सिक्सटी फोर हो गया, प्लस वाई प्लस थ्री का होल स्क्वायर वैसे का वैसे ही, अब ये अंडर रूट का whole square is equals to ten का होल स्क्वायर। ये पावर स्क्वायर अंडर रूट से कैंसिल हो गई तो क्या बचा, sixty four plus y plus three का whole square is equals to ten की पावर टू, मतलब टेन को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना है तो कितना हो गया हंड्रेड, तो ये हंड्रेड आ गया। अब इसको सॉल्व करना है, ये जैसे हमने पहले किया था, क्या फॉर्मूला आएगा अब इस पे ए प्लस बी का, क्योंकि बीच में हमारे पास कौन सा साइन है, प्लस का है, तो ए प्लस बी का स्क्वायर, यहाँ पे एक बार लिख लेते हैं फॉर्मूला क्या है, ए प्लस बी का square is equal to A square plus B square plus two A B. अब ए यहाँ पे क्या आएगा मेरे पास, वाई और बी की जगह कितना भरूंगी, थ्री, तो चलिए भरते हैं sixty four plus y square plus three का square plus two into y into three. अब ये हंड्रेड भी मैं इस तरफ ले आई तो माइनस का हो गया, उस तरफ क्या रह गया जीरो। अब वाई स्क्वायर वैसे का वैसे सिक्सटी फोर, ये सिक्सटी फोर भी वैसे का वैसे, plus nine plus two three का six y minus hundred is equals to zero. अब सिक्सटी फोर नाइन और हंड्रेड, पहले सिक्सटी फोर और नाइन दोनों एक ही साइन है तो ऐड करूंगी, कितना आ गया सेवेंटी थ्री आ गया, तो y square plus six y plus seventy three minus hundred is equals to zero. अब इन दोनों के अलग अलग निशान है तो माइनस करूंगी तो कितना आ गया ट्वेंटी सेवन, तो निशान कौन सी रकम का आएगा बड़ी का, तो ये रहा माइनस ट्वेंटी सेवन। अब ये Quadratic equation बन गई, इसको सॉल्व करना हमने सीखा है फोर्थ चैप्टर में, चाहे तो आप by splitting the middle term कीजिए, चाहे कम, क्या कहते हैं Quadratic formulae से कीजिए, चाहे पर कंप्लीटिंग स्क्वायर से कीजिए। तो मैं सिंपल फैक्टराइजेशन मेथड से करने लगी हूँ। इसको मल्टीप्लाई किया 27, उसके रूट्स बनाए 1 27 3 9 ज़ा, लास्ट का साइन कौन सा है माइनस, तो माइनस किया इसको 27 में से 1 गए 26, 9 में से 3 गए 6। अब 6 का निशान प्लस का है तो निशान बड़ी रकम का आता है ना, इसका मतलब 9 का प्लस ये माइनस। तो इसको लिखूंगी कैसे, वाई स्क्वायर प्लस, अब ये लिखना है हमने minus three Y plus nine Y, साथ में वाई वैसे का वैसे, minus twenty seven is equals to zero, मतलब वाई स्क्वायर भी वैसे ट्वेंटी सेवन भी वैसे, सिक्स वाई की जगह पे हमने माइनस थ्री प्लस नाइन लिख दिया, ठीक है। अब इन दोनों में से हमने एक ब्रैकेट बनानी है। अब पहली जो दो टर्म्स है उसमें से y कॉमन निकाला तो यहाँ पे कितना बच गया y माइनस थ्री। अब यहाँ पे भी जो पहले ब्रैकेट बनाई है वही पीछे लिख दी, तो अब 27 को 3 से डिवाइड किया कितना आ गया 9, वो यहाँ लिख दिया, ये निशान वैसे का वैसे, तो y minus three into y plus nine आ गया, bracket is equals to zero. तो एक बार इसको ज़ीरो के बराबर रखेंगे, एक बार इसको ज़ीरो के बराबर रखेंगे, तो y कितना आ गया 3, यहाँ पे y कितना आ गया माइनस नाइन, ये आ गया। तो हमें उसने क्या पता करने को कहा था, find the values of y for which distance between points this and this is 10 units. तो हमने y की वैल्यू पता करनी थी, तो y की वैल्यू क्या आ गई 3, मतलब q के कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए, या तो 10 3 होगा और या क्या होगा टेन कोमा माइनस नाइन। तो यही पता करना था, तो ये हो गया, है ना इजी। तो इस तरह ये सारे 7.1 के क्वेश्चंस है, distance formulae से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अब मैंने जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो करवा दिए, अब आपने और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस अपनी 7.1 एक्सरसाइज में से करने हैं, ठीक है। हम नेक्स्ट लेक्चर में हम एक नया फॉर्मूला लेकर आएंगे इसी चैप्टर का। Till then thank you, have a nice day.